आपका मेरे चैनल पे स्वागत है, मैं पहले वीडियो इंग्लिश में बना करता था, लेकिन मैं देखा कि शायद यह पुरे वर्ल्ड तक जाएगा, बट चैनल का जो रीच है वसी इंडिया तक ही है, तो इसके लिए मैं फिर से एक बार हिंदी बना तो, बिकाज जो बहुत स है, तो आप उसको देख लेना, मतलब समझने कुछी कर लेना, भी मैं उसकी उपर दुबारा वीडियो नहीं बनाए, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है, कि यह जो चैनल है, मेरा नॉन प्रॉफिट है, तो इसमें जब भी मेरे को कोई ऐसा कोई एक्सपीरियंस ज उनका चैनल मैंने रेकमेंड किया था बहुत सारे लोगों को, लेकिन अब मैं थोड़ा सा पीछे हट रहा हूँ यहाँ पर, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने एक चीज आपको पहले ही बता दिया है, कि we always have to follow the truth, कोई भी ऐसा चीज अगर हम follow करते है, कभी कु steps क्योंकि यही होता ना, कि अगर हम किसी के सुनेंगे, और follow करेंगे, और कभी अगर कुछ implication उसा कभी बुरा कभी हो गया, तो फुर हम किस के पास जाएंगे, ऐसा ही हुआ था, जो उनसे मैं मिला, अब मैं यह नहीं बोल रहो, इनसान गलत है, बट फिर भी जो चीजे बता रहे है, उसको मैं आपको बोलूँगा कि मैं अपने risk पे ही follow करना, बाकि कोई चीज को follow ना करना, because ऐसे बहुत सारे चीजे हैं, जो मेरे को उनसे पता चली है, और जो कि मैं नहीं बोलूँगा कि बहुत real है, क्या है, वो मुझे नहीं पता, बट क्या है, बट जो तरीके से प्रेजेंटेशन देते हैं, ऐसा लगता है, कि everything is real, मतलब बहुत जादा कुछ तो research है, बहुत जादा कुछ तो सच है, वह ऐसा हमको लगता है, बट जो मेरा personal experience, जो अभी जो मेरा हो रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है, कि कही ना कही वो भी जो information, जो person जो दे रहे है, also possessed by demon, और maybe demon का कुछ तो connection है उसके साथ में, विकि starting में जब मैंने उनका videos जब देखने, जब मैंने start किया था, तो मेरे को उस वक बहुत जादा तकलीफ मेरे को हुआ था, और तकलीफ in the sense मतलब बहुत जादा तकलीफ मेरे को हो गया था, तो मैं बोला, ऐसे तकलीफ के अंदर, मत पूछा कि ऐसा क्यू मतलब हो रहा है, तो उसा answer कुछ और निकला, तो एक चीज में समझ में है कि ऐसा नहीं है कि जो जो चीजे demons को power देती है, वो चीजे अगर हम करेंगे, तो वो तकलीफ ही हमको बढ़ेगा, तो मैं दर साथ हुनका वीडियो देखने में, उनको बोला कि आई ऐसा क्यों हो रहा है, मैं को जब आपका तो मुझे समझ में exactly कुछ तो something wrong है उदर से, अब ये तो रही बात यहां तक कि उसके बाद जब मैं भी उनसे काफी साथ में influence हो, मुझे लगा कि भाई उनका जो research है, knowledge है, that is on next level, क्योंकि कोई भी देखेगा तो वो वैसा ही ब कोई इनसान अगर हमको इक हटके कुछ तो अलग बता रहा तो उसको follow करना नहीं है, क्योंकि वो बाद में हमारे लिए बहुत बड़ा problem बन सकता है, तो मैं यह नहीं बोल रहा हो कि वो इनसान गलते head, कुछ ऐसा कुछ नहीं है, मैंने जब उनका सबसे पहला जब मैंने step मै सक्सीड भी हो गया, लेकिन जैसे मैंने वो किया, मेरा total health जो मेरा recovery जो मेरा body जा रहा था, वो वही से तूट के, फीर से मेरा बहुत बड़ा एक problem में आ गया, उसके बाद में चलो, वो तो मैंने follow कर ले, उसका साउथ इस्ट का, जितने सारे चीज़े उन्होंने बोले, मैं और main ये सारे चीज़े थी, दूसरी बात तो ऐसा भी होता है, देखो problems में तो हर कोई होता है, लेकिन जब आपको पता, जब आपको ऐसा लगता है कि आपके साथ में और भी कोई लोग है, जो problem में, same problem से गुजर रहे हैं, तो उस समय हम लोग क्या करेंगे, कि हम लोग उसक कि कोई, और इसका सबसे बड़ा जो reason है कि मतलब जैसे आज, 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 you know, both of the people जिसका तकलिफ सेम है, और उसके बाद भी अगर कोई इनसान, भले problems तो मेरे भी काफी जाद उनसे बड़े-बड़े problem थे मेरे को, बट फिर भी मैं, ऐसे टाइम में भी कभी, ऐसे टाइम म जब एक इनसान अगर सही रास्ते फॉलो करेगा, तो वो खुद भी सही होना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद में मैं बात करूंगा कि, जो हुआ है, अभी जो इनका वीडियो देखोगे, एक वीडियो के बाद, दुसरा जो वीडियो, तिसरा जो अलग-अलग direction में जाता लेगा, अभी इसके बाद में पता क्या है, सच्चा ही क्या है, वो उनका assumption या फिर उनका personal experience हो सकता है, फिर श्री लंका पर आते हैं, तो मतलब मुद्दा एक्चुली लोग भी घुम जाते की, मतलब exactly evolution है, तो वो evolution बाद में सर्च करके, दुसरे तरफ बाद में नाइट्र होने वाला है, उसके बाद जब confirm करें, बुलता अब नहीं है, बहुत यह लोग अटक कर रहे हैं, उसके बाद, जब उनको पूछते हैं, भाई वो opposite, negative, opposite, positive, negative हर एक बार होता रहता है, तो इस चीज के वज़े से मैंने थोड़ा एक कि मतलब नयाभी follow मुझे तो नहीं करना है, तो यह एक चीज है कि follow मतलब देखो, जैसा भी जो चीज़े जो आ रही है ना, मैं तो बोलूँगा कि जब मैंने south east का भी जब मैंने follow किया था ना, तो मेरा और band बज गया, तो basically अभी जो भी चीज़े है, यह आपकी उपर है, मैंने already एक वीडियो मैंने बना दिया है, तो मैं यह नहीं बोलूँगा कि person सही है, गलत है, वो आपकी उपर है, आप देख लो, जो भी आपको लगता है, बट मेरे ही साब से जो इतना मेरा personal experience है, you should not be, आप एक entertaining purpose के लिए देखो, या फिर अगर आपको लगते कोई चीज़ आपको उसमें सीखने को मिल रही है, तो आप वो चीज़ सीखे लेलो, लेकिन follow मत करना, जैसे मतलब जैसा, क्योंकि मैं आप क्यू बोल रहा हूँ, because मैंने ही चैनल को recommend के था पहले, और अभी मैं ही बोल रहा हूँ, कि मैं ऐसा नहीं बोल, आप देखो बिलकुल वीडियो, लेकिन follow मत करना, जो भी चीज़े आपक पुरा lifekeeper attack, कि मैंने comment में भी देखा था, एक बंदा फिलिपिन से था, और उसको भी attacks, black goo का बोल रहा था, black goo अगिरा क्या है मेरे को नहीं मालू, but definitely follow नहीं करना है, because अपनी personal experience जो हमको बता रही है, उसी को follow करना है, मेरा personal experience जो मेरे को बता रहा है, humans कोई भी bad नहीं है, humans के अंदर DNA होता है, वो reptilian DNA जैसे हाई हो जाता है, तो उसे possess कर लेता है, demons लोग, और जो बुरा ही जो आत, जैसे अभी आप बोलोगे कि भाई, कोई भी इनसान है, कोई इसके बास आप है, यह भी बुरा इनसान है, वो ऐसा करता है, वो वैस क्यों कर रहा है, because reptilian DNA हाई हो चु होता है, दोस्ती से बारा होता है, you know, all kinds of high frequency stuff, high vibration stuff उसके अंदर होता है, तो जो कोई भी जब कभी भी आप ऐसी कोई अगर आप व्यक्ति को देखते हो, जो अच्छा आपको लग रहा है, आपको ऐसी व्यक्ति से अगर आप ज़्यादा आप low vibration में नहीं जा रहे हैं, तो मत normal human है, जो उसको demon possessed किया है, तो ये सब demon possession के वज़े से ही पुरा होता है, ये normal human being का नहीं है qualities, मैं आपको अभी भी बता रहा है, आप बोलो के क्या रहे हो इनसान बुरा है, भाई, इनसान बुरा कोई भी नहीं है, उसके अंदर जो DNA, reptilian, DNA जब वो चाता हो जाता है तो demon possessed कर लेता है, और main क्या होता है, demon उनको क्यों possess करता है, because कि उनको light, उनको खाना चाहिए, भाई, उनको light चाहिए, उनको, तो वो चीज़ को लेने के लिए क्या करता है, सामने वाले आदमी को परेशान करना, उनके बारे में बुरा ही करना, उनको negative चीज़े, बनको depression, उनको tension मे बोलूँगा कि भाई, वो आपके उस पहें, बट फिर भी मैं बोलूँगा कि आप follow मत कीज़े, एक normal purpose और knowledge purpose और entertainment purpose के लिए आप देख सकते हो,